नमस्कार, मैं हूं सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, अब जो वीडियो आ रही है ये मेष राशि के लिए है और मेष राशि वालों के लिए जो अब शनि का परिवर्तन हो रहा है वो कैसा रहेगा, उनके जीवन के अंदर शनि का कहाँ कहाँ कैसा कैसा अच्छा प्रभाव रहेगा, कहाँ कहाँ शनि का दुष्प्रभाव रह सकता है, तो उसकी जानकारी हम आपको देने का प्रयास कर रहे हैं। आने वाले 17 जनवरी से 2023, 17 जनवरी 2023 में शनि अपना राशि परिवर्तन कर रहे हैं और ये राशि परिवर्तन मकर राशि से निकल करके और कुंभ राशि के अंदर शनिदेव जा रहे हैं। तो जो जिनकी मेष राशि है उनकी पहले भी शनि उनके लिए ठीक था और अब जो राशि परिवर्तन हो रहा है उसमें भी उनके लिए ठीक रहेगा। लेकिन हर वस्तु जो गुणकारी होती है वो कहीं ना कहीं नुकसानदेह भी होती है, इसलिए इस शनि का कुछ ना कुछ तो परिवर्तन होगा, कुछ ना कुछ तो उसका प्रभाव का परिवर्तन होगा। आपको जो फल मिलने वाले हैं, जैसा पहले फल मिल रहा था उसके अंदर अभी भी कुछ ना कुछ उस फलों के अंदर परिवर्तन आएगा। और वो परिवर्तन क्या है? शनि आपके 11वें स्थान में गए, कुंभ राशि में गए, तो सबसे पहली बात तो ये है कि व्यक्तियों की आर्थिक स्थिति, मेष राशि वालों की आर्थिक स्थिति सुदृढ़ होगी, इनकम के नए सोर्स बनेंगे और कहीं से भी जो डूबा हुआ धन है उसके भी आने के रास्ते बनेंगे। इसके साथ ही साथ कोई नया कारोबार हो सकता है, यानी संसाधन हमारे बढ़ेंगे। अब ये शनि यहां से बैठ करके और जहां जहां दृष्टि डाल रहे हैं, शनि की दृष्टि के अंदर जो है दुष्प्रभाव होता है। अब जो शनि है केवल मात्र लाभ के लिए बढ़िया हैं, यश के लिए बढ़िया हैं, प्रतिष्ठा के लिए बढ़िया हैं, लेकिन अब शनि आपके स्वभाव के ऊपर इनका प्रभाव अच्छा नहीं रहेगा। स्वभाव आपका तीव्र हो जाएगा, आपको बात बात के अंदर क्रोध आने लगेगा, आप जो हैं थोड़े सिनकी टाइप हो जाएंगे।
और यही शनि यहां से बैठ कर के, और एक दृष्टि होती है शनि की सप्तम दृष्टि, और वो सप्तम दृष्टि पंचम स्थान के अंदर है, सिंह राशि के ऊपर है। तो जो मेष राशि वाले पढ़ने वाले बच्चे हैं उनको थोड़ी दिक्कतें आएंगी। उनको दिक्कतें क्या आएंगी? पढ़ाई में लापरवाह हो जाएंगे और दीर्घसूत्री हो जाएंगे। जो काम एक घंटे में होने वाला है उसमें डेढ़ घंटा दो घंटा, ये इसको दीर्घसूत्रिता कहते हैं। तो ये सारे लक्षण उनके हो जाएंगे। पढ़ाई में मन नहीं करेगा, और पढ़ाई में जब मन नहीं करेगा तो आगे उनका विकास रुक जाता है। और अब इसके अंदर गर्भवती महिलाएं जो हैं उनके लिए ये शनि क्या प्रभाव देंगे, तो उसके लिए सीधी सी बात है, संतान के लिए भी शनि का प्रभाव अच्छा नहीं है। सबसे पहली बात, शनि की दृष्टि के अंदर विनाश होता है, अर्थात जो गर्भवती महिलाएं हैं वो अपने गर्भ का पूरा ख्याल रखें। इसके अंदर गर्भस्राव हो सकता है, गर्भपात हो सकता है, गर्भ में किसी न किसी प्रकार की विकृति आ सकती है, पेट में कोई खराबी हो सकती है। पेट में खराबी तो मेष राशि वालों के लिए सभी के लिए है, चाहे वो विद्यार्थी हैं, चाहे वो गर्भवती महिलाएं हैं, चाहे वो व्यापारी हैं, पेट के अंदर उनको जो है कोई ना कोई तकलीफ जरूर होगी। अब ये शनि अपनी इनकी एक दृष्टि है दसम दृष्टि, और दसम दृष्टि जो है आपके अष्टम स्थान में जा रही है। वृश्चिक राशि के ऊपर इनकी दसम दृष्टि पड़ रही है, और जो वृश्चिक राशि है वो आपकी आयु का स्थान है। तो शरीर, आपके शरीर के ऊपर, स्वास्थ्य के ऊपर भी इसका प्रभाव कुछ ठीक नहीं रहेगा। तो मैं मेष राशि वालों को बताना चाहता हूं, वो शनि का दान करें, शनि का कुछ उपाय करें, शनि के मंत्र का जाप करें और शनि के मंत्र की शांति करें। शनि के मंत्र को जाप करके, जैसे ओम प्राम प्रीम प्रोम सह शनये नमः, ये मंत्र है। शन्नो देवी रविष्टय आपो भवन्तु पीतये संजो रविस्रवन्तु नः ओम प्राम प्रीम प्रोम से शनये नमः। अगर इतना भी आप नहीं जप सकते हैं तो फिर आपको जपना चाहिए कि ओम शम शनये नमः, शम शनिश्चराय नमः, या फिर शनि का कोई स्तोत्र आपको आता है तो शनि के स्तोत्र का आप पाठ करें, और इतना सब भी ना करें तो हनुमान जी की उपासना करें। हनुमान जी की उपासना के अंदर जितना भी अधिक से अधिक हो सके शनिवार के दिन हनुमान चालीसा का पाठ करें, सुंदरकांड का पाठ करें, रामायण का पाठ करें। तो ये करने से शनि का प्रभाव नहीं होता, क्योंकि हनुमान जी के ऊपर किसी भी ग्रह की चाल नहीं चल पाती है। तो ये मैंने आपको मेष राशि वालों के लिए बताया है। तो अब आ, आपको और भी कोई जानकारी की आवश्यकता है तो आप इन नंबरों पर संपर्क कर सकते हैं, अपॉइंटमेंट ले सकते हैं। अपॉइंटमेंट लेकर के और आप जो है इस कार्यालय की सेवाएं हैं वो आपको अर्पण करना है, और आप जो भी जानना चाहते हैं वो जन्मपत्री के बारे में, वास्तु के बारे में और भी कुछ आपकी समस्या है उसके बारे में आप जान सकते हैं। नमस्कार।